प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के इस स्टूडियो में मैं डॉक्टर नीलेश कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम पाठ तेईस छंदसाम मात्रागण यतिभेदाः इस पाठ का अध्ययन करेंगे। प्रस्तुत पाठ में छंद के विषय में वर्णन किया गया है। छंद किसे कहते हैं, छंद का मूल अर्थ क्या होता है और इस छंद के जो भेद होते हैं, छंद के अंतर्गत मात्रा क्या होता है, गण क्या होता है, यति क्या होती है, इन सभी विषयों पर हम चर्चा और परिचर्चा करेंगे। सबसे पहले हम छंद के अर्थ को देखते हैं। छंद कहते किसको हैं? तो छंद शब्द, छंद का परिचय प्राप्त करते हैं। छंद शब्द मूल रूप से छद धातु से निष्पन्न है, जिसका अर्थ है आच्छादित करना या आनंदित करना। चित्ताह्लादजनकम च छंदः, अर्थात जिससे चित्त आनंदित हो उसे छंद कहते हैं। इसलिए लय और ताल से युक्त रचना छंद कहलाती है। छंदः पादौ तु वेदस्य, षड वेदांगों में वेदांगों में भी छंद का महत्व है, इसलिए षड वेदांगों में भी छंद को एक अंग के रूप में माना गया है। छंदः पादौ तु वेदस्य, षड वेदांगों में एक अंग के रूप में भी छंद का उल्लेख प्राप्त होता है। कहा गया है चित्ताह्लाद जनकम तत्छंदः, जो चित्त को आह्लादित करे, जो आनंदित कर दे। छंदों में वो शक्ति होता है कि वह उसके माध्यम से वह उसके आराध्य को अपने वश में रखता है, उसकी शक्ति उसमें निहित होती है। वैदिक साहित्य में गद्य और पद्य दोनों को छंद से युक्त माना जाता था, अर्थात वेदों में जो ऋचाएं हैं, जो मंत्र हैं, वे गद्य और पद्य दोनों में प्राप्त होती है। ऋग्वेद यदि पद्य रूप में है, मंत्र रूप में है, तो यजुर्वेद जो है वो गद्य रूप में भी है, सामवेद, अथर्ववेद। तो हमारे जो वेद हैं वह गद्य और पद्य दोनों को छंद से युक्त मानता है। वैदिक साहित्य में गद्य और पद्य दोनों को छंद युक्त माना गया है। नाट्यशास्त्र के अनुसार, नाट्यशास्त्र आचार्य भरत मुनि की रचना है। नाट्यशास्त्र के अनुसार छंदहीनो न शब्दोस्ति न छंदः शब्दवर्जितम।
अर्थात ऐसा कोई छंद से हीन कोई शब्द नहीं होता है और कोई भी छंद शब्द से वर्जित नहीं होता है। अर्थात दोनों एक दूसरे के पूरक है। प्रत्येक शब्द में छंद है और कोई भी छंद शब्द से रहित नहीं है। महर्षि पाणिनि ने छंद शब्द की उत्पत्ति बतला है। छदि धातो धातोः छंद शब्दस्य उत्पत्ति भवति। छदि धातु से छंद शब्द की उत्पत्ति होती है। ऐतरेय आरण्यक के अनुसार मानवान पाप कर्मेभ्यः छादयन्ति छंदांसि इति छंदः। जो मानवों के पाप को आच्छादित करता है, रोकता है, ढकता है, वह छंद कहलाता है। निरुक्तकार यास्क ने, यास्क आचार्य हैं, इनकी रचना है निरुक्त, जो उन्होंने निघंटु पर लिखा है। तो निरुक्तकार यास्क ने छंद शब्द की व्युत्पत्ति छद ढकना धातु से बतलाई है। छंदांसी छादनात्, अर्थात जो आच्छादित कर ले, आच्छादित होने के कारण, आच्छादित करने के कारण उसे छंद कहा जाता है। छंद में आगे पढ़ने के पहले, उसके हम अन्य नियमों को जानने से पहले एक प्रसिद्ध सूत्र है, यमाता राजभान सलगा। इस सूत्र में दस अक्षर हैं और इन दसों अक्षरों पे ही संपूर्ण छंद आधारित है। इस यमाता राजभान सलगा, इसके प्रत्येक अक्षर के आगे के तीन अक्षर को मिला करके एक गण बनता है। जब आगे गण की चर्चा होगी तो वहाँ पे आपको पता चलेगा कि तीन अक्षरों का गण होता है। तो यदि हम इसी सूत्र में गणों को बैठाएं तो य के आगे का दो अक्षर लीजिए, य को मिला के तीन अक्षर होंगे, य माता, य माता, माँ से लेंगे आगे के तीन अक्षर माँ तारा, ऐसे ही ताराज, ऐसे ही राजभा, ऐसे ही ज से लेंगे तो ज भा न, भा से भा न स, स से स लगा, अंत में लघु और ग से गुरुवर्ण होता है। अर्थात इन्हीं दस अक्षरों में समस्त छंद शास्त्र व्याप्त है। आगे हम जब गणों का विचार करेंगे, गण कहते किसके हैं, तो उस गण में ही इन्हीं यमाता राजभान सलगा इसी सूत्र की आवश्यकता पड़ेगी और संपूर्ण छंद का ये आधारशिला है। अब हम छंद के प्रकार को पढ़ते हैं। छंद के कितने भेद हैं कि छंद वैदिक और लौकिक भेद से छंद दो प्रकार का होता है, वैदिक छंद और लौकिक छंद। पिंगल आदि आचार्य हुए, पिंगल आदि आचार्यों के मत में लौकिक छंद जो होता है वह मात्रा और वर्ण के भेद से पुनः दो प्रकार का होता है, अर्थात वर्णिक छंद और मात्रिक छंद। वर्णिक छंद को वृत्त कहते हैं और मात्रिक छंद को जाति कहते हैं। अब यह छंद किस पर लागू होता है? तो पद्यों पे लागू होता है, श्लोकों पे लागू होता है। और श्लोक कहते किसको हैं? तो आचार्य गंगादास ने अपने ग्रंथ छंदो मंजरी में पद्य का लक्षण किया है कि पद्य कहते किसको हैं? तो पद्यम चतुष्पदी, अर्थात चतुष्पादात्मकम पद्यम भवति। कि पद्य जो होते हैं वह चार पाद वाले होते हैं, चार चरण वाले होते हैं। जिस श्लोक की प्रत्येक श्लोक में चार चरण होते हैं और ये चारों चरण क्या होते हैं? चतुष्पादात्मक पद्यम भवति, और जहाँ पे भी चार चरण होंगे वह पद्य कहलाता है। तो चार पादों वाला पद्य होता है, श्लोक चार चरणों वाला होता है। पाद से तात्पर्य है चतुष्पादात्मकम, पाद से तात्पर्य है चरण। प्रत्येक श्लोक में चार चरण होते हैं, कई श्लोकों में वैदिक मंत्रों में दो तीन भी होते हैं। तो पद्य किसे कहते हैं? पद्यम चतुष्पदी अर्थात चतुष्पादात्मकम पद्यम भवति। पद्य श्लोकों को कहते हैं और प्रत्येक श्लोक चार चरणों से युक्त होता है। इस डायग्राम के माध्यम से आपको बतलाया गया है कि छंद के कितने भेद हैं। वर्णिक छंद जिनको वृत्त भी कहते हैं और मात्रिक छंद जिनको जाति कहते हैं। इन दोनों छंदों के गण अलग-अलग होते हैं। आगे चर्चा में हम इस पे बात करेंगे, चर्चा करेंगे। वर्णिक छंद किसे कहते हैं? तो कह रहे हैं जिस छंद में वर्णों की गणना की जाती है वहाँ वर्णिक छंद होता है। दो प्रकार से छंदों की गणना होती है, एक होता है वर्णों की गणना और दूसरा होती है मात्राओं की गणना। तो जिस छंद में वर्णों की गणना की जाती है वहाँ वर्णिक छंद होता है। वर्णिक छंदों में वर्णों की संख्या निश्चित होती है और इसमें लघु और गुरु वर्णों का क्रम भी निश्चित होता है। अर्थात वर्णिक छंद जो होते हैं इनके नियम होते हैं और इनमें वर्णों की संख्या भी निश्चित होती है कि अलग-अलग छंदों में अलग-अलग वर्ण निर्धारित होते हैं। ऐसा नहीं है कि वह भिन्न-भिन्न हो, इनमें वर्णों की संख्या निश्चित होती है और इन वर्णों में लघु और गुरु वर्ण जो होते हैं उनका भी क्रम निर्धारित होता है, अर्थात गणों का भी क्रम निर्धारित होता है। मात्रिक छंद जो है इसको जाति कहते हैं। जिस छंद में मात्राओं की गणना की जाती है, एक होता है वर्ण गणना, एक होता है मात्रा की गणना। तो जिन छंदों में मात्राओं की गणना की जाती है वहाँ मात्रिक छंद होता है। अगर देखा जाए तो संस्कृत में सामान्यतया वर्णिक छंदों की अधिकता होती है, मात्रिक छंद बहुत ही अल्प मात्रा में प्राप्त होते हैं। आर्या आदि प्रमुख मात्रिक छंद हैं, किंतु संस्कृत में अधिकांशतया वर्णिक छंदों की ही अधिकता होती है, पाई जाती है।
अब हम छंद में जो प्रमुख है मात्रा, मात्रा की पहचान कैसे करेंगे, हम कैसे पहचानेंगे कि यह मात्रा है? तो तीन प्रकार की मात्राएं होती हैं, ह्रस्व मात्रा, दीर्घ मात्रा और प्लुत मात्रा। ह्रस्व को ही लघु कहते हैं, दीर्घ को ही छंद में गुरु कहते हैं। ह्रस्व माने एक मात्रिक कालः अपेक्षते ह्रस्वः भवति, कि जिस वर्ण के उच्चारण में एक काल का समय लगे, एक काल का समय लगे, काल विशेष मतलब क्षण भर का समय, जो समय विशेष लगता है, एक मात्रिक काल है, एक काल का जिसमें समय लगे वो ह्रस्व होता है। जैसे हमने बोला क, क अक्षर के वर्ण के उच्चारण में जितना समय लगा वही एक मात्रिक काल है, इसलिए क शब्द जो है क, तो क क्या है, यह ह्रस्व मात्रा से युक्त वर्ण है, इसलिए इसे लघु वर्ण भी कहा जाएगा। तो क ह्रस्व मात्रा का जो चिन्ह होता है वो खड़ी पाई में होता है। तो ह्रस्व मात्रा का उदाहरण क्या हुआ, क। दीर्घ मात्रा, जिस वर्ण में आगे मात्रा लग जाएगी दीर्घ का मात्रा, जैसे कि छोटी ई, बड़ी ई, बड़ी ई, आ, ये जो मात्रा लग जाते हैं तो दीर्घ हो जाता है, उसी को हम गुरु कहते हैं। तो द्विमात्रिक कालः अपेक्षते, जिस वर्ण के उच्चारण में दो मात्रा के काल का समय लगता है, अर्थात क के उच्चारण में जितना समय लगता है उतना ही समय और लगने पर वह दीर्घ हो जाता है। जैसे बोला गया का, क, का, क में ह्रस्व है, एक मात्रिक समय लगा, का, का बोलने में द्विमात्रिक समय लगा, तो यह दीर्घ भवती। और दीर्घ मात्रा इसको छंद में गुरु कहा जाता है। प्लुत मात्रा किसे कहते हैं? तो त्रिमात्रिक कालः अपेक्षते स प्लुतः भवति। दो से अधिक तीन मात्रा का उच्चारण, तीन मात्रिक कालः अपेक्षते, जिस वर्ण के उच्चारण में तीन मात्रा के उच्चारण, तीन काल का समय लगे वह प्लुत वर्ण होता है। त्रिमात्रिक कालः अपेक्षते, अपेक्षा की जाती है। जैसे जब हम किसी को संबोधित करते हो, हे, अरे, या कोई व्यक्ति दूर है वो, और जब उसको हम शोर करके चिल्ला करके बुलाते हैं, आवाज़ देके संबोधित करके बुलाते हैं, तो वहाँ पे प्लुत मात्रा का प्रयोग होता है। तो ह्रस्व मात्रा में एक काल का बोध होता है, दीर्घ में द्विमात्रा के काल का बोध होता है, समय लगता है, और प्लुत में तीन मात्रा के काल का समय लगता है। अब हम वृत्त के विषय में पढ़ेंगे। वृत्तस्य प्रकाराः, वृत्त पहले बताया गया, छंद दो प्रकार के हैं, वर्णिक और मात्रिक। वर्णिक छंद को वृत्त कहते हैं और मात्रिक छंद को जाति कहते हैं। तो जो वर्णिक छंद है, वृत्त छंद है, उसके तीन भेद प्राप्त होते हैं। समम अर्धसमम वृत्तम विषमम चेति तत्त्रिधा।
समवृत्त छंद, अर्धसमवृत्त छंद और विषमवृत्त छंद, यह वर्णिक छंद के तीन भेद प्राप्त होते हैं। समवृत्त छंद किसे कहते हैं? तो कह रहे हैं जिस छंद के चारों चरणों में गुरु लघु के क्रम से समान अक्षर के समान संख्या के अक्षर विद्यमान रहते हैं, वहाँ समवृत्त छंद होता है। समवृत्त छंद समम समचतुष्टयम, अर्थात जिस छंद के चारों चरणों में, अर्थात चारों किसी श्लोक के, किसी श्लोक के, जिस श्लोक के, जिस छंद के चारों चरणों में गुरु और लघु के क्रम से समान संख्या के अक्षर विद्यमान रहते हैं। ऐसा नहीं है कि प्रथम चरण में अलग संख्या हो अक्षरों की, द्वितीय में अलग हो, तृतीय में अलग हो, चतुर्थ में अलग हो। यदि ऐसा होगा तो वह समवृत्त छंद नहीं होगा। जिस छंद के चारों चरणों में समान अक्षर विद्यमान हो, समान संख्या के अक्षर विद्यमान हो और उनके लघु और गुरु का क्रम भी निर्धारित हो, वहाँ समवृत्त छंद होता है। संस्कृत में इंद्रवज्रा, वंशस्थ, शालिनी, मालिनी, शार्दूल विक्रीडित, मंदाक्रांता आदि जो छंद हैं, यह समवृत्त छंद है। क्यों? क्योंकि इनके चारों चरणों में समान लघु गुरु के क्रम से समान अक्षर संख्या विद्यमान होती है। अर्ध समवृत्त छंद। अर्ध समवृत्त छंद किसे कहते हैं? जिस छंद का प्रथम और तृतीय पाद, पाद से अर्थ तात्पर्य है चरण। प्रत्येक श्लोक में चार चरण होते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो जिस छंद का प्रथम और तृतीय पाद एक समान हो, अर्थात जिसके पहले और तीसरे चरण में समान अक्षर संख्या हो और दूसरे तथा चतुर्थ श्लोक में एक समान अक्षर संख्या हो, वहाँ अर्ध समवृत्त छंद होता है। अर्ध समवृत्त मतलब जहाँ आधा समान हो, अर्थात जहाँ पहला और तीसरा एक समान हो, दूसरा और चौथा एक समान हो, उसे अर्ध समवृत्त छंद कहते हैं। पुष्पिताग्रा छंद और सुंदरी छंद अर्ध समवृत्त छंद के उदाहरण हैं। आगे विषमवृत्त छंद के विषय में पढ़ते हैं, चर्चा करते हैं। विषमवृत्त छंद किसे कहते हैं? कि जिस छंद के प्रत्येक पाद में अर्थात चरण में भिन्न संख्या से युक्त अक्षर होते हैं, वहाँ विषम वृत्त छंद होता है। अर्थात जिस छंद के चारों चरण में भिन्न भिन्न अक्षर संख्या हो, अर्थात किसी में एक समान संख्या न हो, प्रथम चरण में अलग वर्ण संख्या हो, द्वितीय में भी अलग वर्ण संख्या हो, तृतीय में भी अलग हो और चतुर्थ में अलग हो। जैसे मान लिया जाए कोई छंद है, उसके प्रथम चरण में ग्यारह, द्वितीय में तेरह, तृतीय में बारह और चतुर्थ में पंद्रह अक्षर संख्या हो तो ऐसा जो छंद होगा वह विषम वृत्त छंद होता है। अर्थात उसका प्रत्येक पाद भिन्न होता है। किससे भिन्न होता है? अक्षर संख्या और लघु गुरु के क्रम की संख्या से भिन्न होता है। तो भिन्न चिन्ह चतुष्पादम विषमम परिकीर्तितम, यह उसका लक्षण है विषमवृत्त छंद का। और विषमवृत्त छंद के उदाहरण के रूप में उद्गाता, सौरभक आदि जो छंद हैं, यह विषमवृत्त छंद के लक्षण प्राप्त होते हैं। धन्यवाद।